नमस्कार, स्वागत है आप सभी का C N B C Awaaz पर। आप देख रहे हैं Khiladi No. One. इस हफ्ते का आखिरी ट्रेडिंग सेशन, यानी कि इस हफ्ते के तीन विजेताओं के बीच जो मुकाबला है आ, उसका अंतिम दिन है और आज शाम को मार्केट बंद होने से पहले विजेता की घोषणा होगी। लेकिन पहले मार्केट का हाल देख लेते हैं, फिर देखते हैं हमारे जानकारों के रिटर्न्स कैसे बन रहे हैं। तो निफ्टी फिफ्टी आज twenty three four sixty nine को छूने में कामयाब रहा। In fact higher side of the trade आज का आज ये दिख रहा है, आ, तो पॉजिटिविटी बनी हुई है। निफ्टी बैंक पर अगर आप ध्यान दें तो पचास हज़ार के ऊपर का ट्रेड, इनफैक्ट आज सुबह में पचास एक सौ का लेवल भी इसने छुआ है। ये भी आप कह सकते हैं हायर स्पेक्ट्रम में ही कारोबार करने में कामयाब रहा। आ, लेकर आएंगे आपके लिए मिड कैप्स का हाल और साथ ही साथ ओवरऑल एडवांस डिक्लाइन रेशियो की स्थिति। तो मिड कैप्स भी आधा परसेंट के गेंस दिखा रहे, तीन सौ पॉइंट तक का इजाफा बनता दिखाई दे रहा है। मूड माहौल यानी कि तेजी की तरफ ही बैठ रहा है। अब लेकर आइए आपके लिए इंडेक्स के आउट परफॉर्मर्स, वो स्टॉक्स जो सबसे ज्यादा योगदान दे रहे हैं कंट्रीब्यूटर्स में तेजी और मंदी की तरफ, वो आपकी स्क्रीन पर आएंगे। फिर हम बातचीत करेंगे कि यहाँ से आगे आपकी क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। तो आज की बढ़त में H D F C bank सबसे आगे है, फिर रिलायंस, एम एन एम, ग्रासिम जैसे स्टॉक्स हैं जहां पर तेजी की पोजीशंस बन रही है। टेक्नोलॉजी पूरा पॉकेट आज देखिएगा तो मुनाफा वसूली दिखा रहा है। ये आपके लिए ताज़ा तस्वीर है अब तक के मार्केट की। लेकिन चलिए अब जानकारों के रिटर्न्स क्या बन रहे हैं वो भी आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे। तीन जानकार हमारा साथ दे रहे हैं इस हफ्ते, जिनमें सबसे आगे अब आशीष कयाल ही चल रहे, थर्टीन पॉइंट सिक्स परसेंट तक के रिटर्न्स इनके, ट्वेल्व पॉइंट थ्री परसेंट के रिटर्न्स कपिल के और लगभग सिक्स एंड हाफ परसेंट तक के रिटर्न्स आपको दिख रहे हैं मधु के। टॉप परफॉर्मर्स भी आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे क्योंकि इस हफ्ते के मार्केट में मोमेंटम रहा है। आ, हर रोज आपको कुछ ऐसे स्टॉक्स दिख रहे हैं जहां पर एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस बनता दिखाई दिया, आ, वो भी आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा। आई सी आई सी आई प्रू जो कपिल ने पिक किया आ, उसमें तीन परसेंट के रिटर्न्स बने। हैप्पी फोर्जिंग्स आशीष का ट्रेड करीब एक परसेंट तक की कमाई करके गया और दीपक नाइट्राइट भी करीब करीब एक परसेंट तक की कमाई करके गया है। ये है आपके लिए ताज़ा तस्वीर। अब आज के लिए क्या रणनीति रहेगी, आज के मार्केट को कैसे अप्रोच करें, इस सब पर बातचीत होगी। आ, कपिल बताइए कैसे पढ़ा जाए इस मार्केट को?
सी बेसिकली मार्केट की जो मोमेंटम हम देखते हैं ब्रॉडर मार्केट, तो वो तो काफी सुस्त है पिछले चार दिनों से, या फिर ये कंप्लीटली वीक हम देखते हैं कि प्राइसेस में intraday वोलेटिलिटी काफी ज्यादा होती है, लेकिन डे ऑन डे बेसिस पे कहां ना कहां पे मार्केट सहम जाता है। लेकिन सेक्टर स्पेसिफिक, stock स्पेसिफिक काफी अच्छी मोमेंटम हमें देखने मिल रही है। Mid cap, small cap, Nifty alpha fifty और निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी जैसे कुछ स्ट्रेटेजिक इंडेक्सेस है, वहां पे stock स्पेसिफिक मोमेंटम का रुझान काफी अच्छा चल रहा है। निश सेक्टर में है, वहां पे भी मोमेंटम काफी अच्छी देखने मिल रही है।
आशीष, आपकी अप्रोच क्या रहेगी इस तरह के मोमेंटम में?
देखिए, ओवरऑल बाजार सीमित दायरे में यहाँ पर बहुत मल्टीपल अटेम्प्ट्स अगर आप निफ्टी पे देखें <clears throat> ऊपर की ओर जाने के लिए हुआ है। यही जोन है twenty three thousand four forty, twenty three four fifty के आसपास है। एक भी बार यहाँ पर क्लोज नहीं कर पाया, तो ओवरऑल बाय ऑन डिप्स का रुझान है और mid cap small cap space में चुनिंदा स्टॉक्स में बाइंग अभी भी इमर्ज हो रही है। तो ओवरऑल अगर आप निफ्टी की स्ट्रेटेजी देखें तो यहाँ पर अगर चौबीस हजार चार सौ नब्बे का लेवल पार करता है तो वापस से और अच्छा बाइंग इमर्ज हो सकता है। एक पॉजिटिव ब्रेकआउट आने की गुंजाइश है। यहाँ पर ऊपर में करीबन तेईस हजार चार सौ, तेईस हजार छह सौ के लेवल देखे जा सकते हैं। तो बाय की ही राय होगी। ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट में भी बाइंग वापस से इमर्ज होनी चाहिए, ऐसा लग रहा है।
अब मधु, आप भी बाय साइड पर ही रहेंगी?
जी, मैं भी बाई साइड पर ही रहना चाहूंगी आज के markets के लिए।
कोई खास सेक्टर, थीम जिस पर आपकी नजरें हैं?
जैसा कि मार्केट में जैसे ही थोड़ी सी भी करेक्शन देखी जा रही है, वहां पे आज हमें बाइंग प्रेशर बनता हुआ दिख रहा है, तो हाई बीटा स्टॉक्स पे मेरी खासा नजर रहेगी।
हाई बीटा काउंटर्स पर फोकस मधु का रहेगा। चलिए एक एक करके इन सबके Portfolio अब आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे। मधु का ही Portfolio पहले स्क्रीन पर रखिएगा। आ, कौन से ट्रेड्स दरअसल इनके फेवर में गए हैं आ, वो पहले आपको बता दिया जाए। तो एक तो एग्जिट किया हिंडाल्को में कल, आर ई सी को होल्ड कर रही हैं, मुनाफा बुक किया है दीपक नाइट्राइट के ट्रेड में। आ, मधु, फिर आज का नया ट्रेड क्या रहेगा? आर ई सी के साथ पहला नया क्या जोड़ने वाली हैं आप?
जी, मेरा पहला ट्रेड अपोलो हॉस्पिटल में रहेगा, जो जिसका टारगेट मैं मान करके चलूंगी सिक्सटी सेवन हंड्रेड तक ये जा सकता है। अपसाइड पोटेंशियल इसका अच्छा मुझे यहाँ से दिख रहा है और स्टॉप लॉस इसका सिक्स थाउजेंड सिक्सटी का मैं रख करके यहाँ पर चलना चाहूंगी।
ओके, तो अपोलो हॉस्पिटल में एक बाई साइड का ट्रेड छह हज़ार दो सौ दस के आसपास stock का हल्की बढ़त देखने को मिल रही है, लेकिन सिक्सटी सेवन हंड्रेड तक की अपॉर्चुनिटी है जो मैप की जा सकती है और सिक्स थाउजेंड सिक्सटी के आसपास का स्टॉप लॉस रहेगा। ये है मधु का पहला ट्रेड। चलिए अब आशीष का Portfolio देखें तो फर्स्ट सोर्स बाय किया, वहां पर बुक किया दो सौ छह के आसपास अपना प्रॉफिट, और हैप्पी फोर्जिंग्स में भी उन्होंने प्रॉफिट बुक किया बारह सौ सात के लेवल्स पर। आशीष, नया ट्रेड?
देखिए, नया ट्रेड जो मैं जोड़ना चाहूंगा वो है सफारी इंडस्ट्रीज। यहाँ पर इस stock ने एक अच्छा खासा गैप अप ओपनिंग किया है और आज के दिन में जो वॉल्यूम्स है बहुत स्ट्रांग है। ओवरऑल एक ब्रेकआउट आता हुआ नजर आ रहा है stock के अंदर। ऊपर में जो टारगेट है वो दो हज़ार तीन सौ का है और स्टॉप लॉस लगाना होगा दो हज़ार बीस का।
ओके, दो हज़ार तीस का स्टॉप लॉस लगाइएगा। सफारी इंडस्ट्रीज तेजी का ट्रेड दो हज़ार तीन सौ तक जा सकता है ये काउंटर। बाई साइड का ये ट्रेड इस समय बनता दिखाई दिया है। ठीक है, अब आते हैं कपिल के Portfolio पर, और कपिल ने इनफैक्ट I सी आई सी आई प्रू में आज सुबह में प्रॉफिट बुक किया है छह सौ दो के लेवल्स के आसपास। बिरला सॉफ्ट में अनफॉर्चुनेटली स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ। आ, कपिल, नया ट्रेड क्या रहेगा आज का?
जी, आज का मेरा नया ट्रेड सेंचुरी प्लाई की ओर होगा और stock ने काफी अच्छा बेस बना के ब्रेकआउट, रिटेस्ट और आज फॉलोअप साइन मुझे यहाँ पे देखने मिल रही है। तो सात सौ के लेवल पे stock चल रहा है, तो यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस छह सौ पचानवे का रहेगा और ऊपर में मुझे टारगेट सात सौ चालीस के देखने मिल रहे हैं।
सात सौ चालीस सेंचुरी प्लाई में एक ट्रेड ले, लेकर आइए प्लीज़।
सेंचुरी प्लाई।
वो stock दो ढाई परसेंट ऊपर, सेवन फोर्टी का टारगेट है। आ, यहाँ पर stock जो सात सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है, आप सिक्स नाइन्टी फाइव के करीब स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। कपिल, वैसे आप एक और ट्रेड जोड़ सकते हैं, इस समय कुछ है?
जी, मैं बाद में जोड़ना चाहूंगा।
आ, मधु, आर ई सी अपोलो के साथ कुछ नया ट्रेड आप जोड़ना चाहेंगी? मधु, आपको आवाज सुनाई दे रही है? आ, आशीष, आपका क्या प्लान रहेगा?
नहीं, फिलहाल मैं होल्ड करूंगा, सेकंड हाफ में देखते हैं बाजार की चाल क्या है, उसके बाद ही मैं कुछ जोड़ना चाहूंगा।
बाजार की चाल देखने के बाद ही दरअसल नया ट्रेड जोड़ा जाएगा, ये फिलहाल आपके लिए राय आ, इस समय आ रही है। मधु को रिपैच करेंगे, वहां पर मेरे ख्याल में संपर्क टूट गया है, उनके पास नया ट्रेड है तो लेंगे। अच्छा, बाय the way, आज नज़रें सभी सीमेंट कंपनियों पर है और सीमेंट पर यतिन को जोड़ेंगे। आ, ये जो अंबुजा ने पेन्ना इंडस्ट्रीज खरीदी है, लेकिन सीमेंट स्टॉक्स में आप गौर करिएगा, एक तो संघी इंडस्ट्रीज जो वैसे भी डेढ़ साल पहले अंबुजा ने एक्वायर किया था, वो stock एक सौ ग्यारह के आसपास ट्रेड करता हुआ, मंगलम सीमेंट, श्री दिग्विजय सीमेंट, ये सारे काउंटर्स हैं जहां पर मोमेंटम देखने को मिला है। आ, सीमेंट स्पेस में आ, कपिल, आपका ट्रेड क्या रहेगा, दिग्गज या फिर मिड कैप, अपॉर्चुनिटी कहाँ है?
जी, बेसिकली वैसे देखा जाए तो ये जो फ्रंट लाइन stock है तो यहाँ पे ग्रासिम और अल्ट्राटेक पे हमारे पॉजिटिव व्यू बना रहेगा। अंबुजा सीमेंट में भी एक अच्छा सा ट्रैक्शन तो बना बना हुआ है, लेकिन एक्सटेंड तो हो गया है। और यहाँ पे हमारा मेजर फोकस कहाँ ना कहाँ पे सेकंड टायर स्टॉक्स में रहेंगे, क्योंकि वहाँ पे टेक ओवर के चलते हुए एक बज़ रहता है और वहाँ पे पॉजिटिव ट्रैक्शन हमें देखने मिलता है। तो यहाँ पे एक ओरिएंट सीमेंट करके है, तो ओरिएंट सीमेंट का जो बेसिकली स्ट्रक्चर हम देखते हैं तो ये काफी एक अच्छा स्ट्रक्चर देखने मिलता है। तो यहाँ पे हमारा एक बाय का व्यू बनता है, टू थर्टी एट के लेवल पे चल रहा है और टू थर्टी तक एक्यूमुलेट करना चाहिए टू ट्वेंटी के स्टॉप लॉस के साथ में, और ऊपर हमें हमें टू सिक्सटी से लेकर टू सेवेंटी तक के टारगेट देखने मिल रहे हैं।
ओके, ओरिएंट सीमेंट एक मिड कैप साइड पर ट्रेड बनता हुआ दिखाई दे सकता है। चलिए अब बात करते हैं आज के बड़े सौदे की। अंबुजा सीमेंट जिसने पेन्ना इंडस्ट्रीज खरीदने की बात सामने रखी है, इसके क्या फ़ायदे रहेंगे, किस तरह की कैपेसिटी है, overall Adani group cement segment में क्या अचीव करना चाहता है, यतन हमारे साथ हैं सारे डिटेल्स देने के लिए।
तो जहाँ तक कि अंबुजा सीमेंट के एक्विजिशन का सवाल है, ये दूसरा एक बड़ा एक्विजिशन है सांघी इंडस्ट्रीज़ के बाद जो अंबुजा करने वाला है। पेना इंडस्ट्रीज़ अनलिस्टेड कंपनी जिसकी कुल मिला के कैपेसिटी लगभग लगभग दस मिलियन टन है जो ऑपरेशनल है, चार मिलियन टन जो अंडर कंस्ट्रक्शन कैपेसिटी है, तो एक साल के भीतर लगभग लगभग चौदह मिलियन टन की ये कैपेसिटी हो जाएगी। और वैल्यूएशन के लिहाज से दस हज़ार चार सौ करोड़ से ज़्यादा की कीमत अंबुजा सीमेंट ने इस पर्टिकुलर एक्विजिशन के लिए चुकाई है, जो कि ट्रांसलेट होता है रफली eighty five to ninety dollars per ton के हिसाब से। ऑब्वियसली जहां तक कि गाइडेंस का सवाल है, अदानी ग्रुप का मानना ये है कि एफ वाई ट्वेंटी एट तक लगभग पंद्रह सौ रुपये प्रति टन के हिसाब से एबिटा मार्जिन पेना इंडस्ट्रीज बनाने की शुरुआत करने जा रहा है। यूटिलाइजेशन भी इंप्रूव होगा, मार्जिन भी इंप्रूव होगा और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी आपको बेहतरीन तरीके से ग्रुप लेवल पे आता हुआ दिखाई पड़ेगा। दूसरा फायदा ये एक्विजिशन का है कि पैन इंडिया बेसिस पे मार्केट शेयर अंबुजा का लगभग दो परसेंट बढ़ेगा और साउथ में लगभग आठ से नौ परसेंट के आसपास आपको मार्केट शेयर बढ़ता हुआ दिखाई पड़ेगा। तो ओवरऑल ब्रोकरेजेस उत्साहित हैं, चाहे वो जेफरीज हो, चाहे वो दूसरी ब्रोकरेजेस हो जैसे कि Morgan Stanley. Current market price से उनका टारगेट प्राइस ऊपर ही है। और अगर हम बात करें इस एक्विजिशन की तो बाजार को ये एक्विजिशन पसंद आ रहा है क्योंकि साउथ मार्केट का कंसोलिडेशन यहाँ आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। और आपके स्क्रीन पर तमाम वो ब्रोकरेजेस जिनका साढ़े छः सौ से लेकर सात सौ सात सौ तीस तक का टारगेट आता हुआ नजर पड़ रहा है अंबुजा पे। और अंबुजा का सीमेंट का शेयर जो है लगभग दो परसेंट मजबूती के साथ आज ट्रेड करता हुआ आपको नजर पड़ रहा है इस अनाउंसमेंट के बाद।
यतिन, जो कंपनी के टारगेट्स हैं एफ वाई ट्वेंटी एट तक, एक तो twenty percent market share hold करना, एक सौ चालीस मिलियन टन प्रति एनम अचीव करना, इसमें से कितने ये ऐसे एक्विजिशंस लेड होंगे, क्योंकि संघी का एक्विजिशन, पेन्ना का एक्विजिशन बस ऐड ही कर रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल हम्म तो देखिए हर्षदा, आपको अगर ध्यान है तो जब अंबुजा की ओपन ऑफर हुई थी उसके कुछ ही महीनों बाद प्रमोटर्स ने लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ किए थे वारंट्स इश्यू के जरिए, जो अप्रैल के महीने में कंक्लूड हो गए थे। तो कहीं ना कहीं ये जो वॉर चेस्ट है कैश की अंबुजा सीमेंट के पास लगभग दस से बीस हज़ार करोड़ रुपए के आसपास नेट बेसिस पे, उससे एक्विजिशंस तो होंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि एक सौ चालीस मिलियन टन का उनका टारगेट है कि आगे आने वाले तीन से पाँच सालों में उतनी कैपेसिटी बना ली जाए और डोमिनेट किया जाए सीमेंट सेक्टर को। तो कहीं ना कहीं ये एक्विजिशन स्टोरी बनी रहेगी। सांघी का जो एक्विजिशन था वेस्ट इंडिया में था, पेना का अगर एक्विजिशन आप देखें तो साउथ markets में है, खास करके आंध्र प्रदेश और तेलंगाना स्टेट में जहां इनकी ज़्यादा you know capacity लगी हुई है। राजस्थान में भी एक छोटी कैपेसिटी लगी हुई है। आ, तो कहीं ना कहीं अब ये देखा जाएगा कि सेंट्रल और नॉर्थ इंडिया में किस तरीके की इनऑर्गेनिक ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ कंपनी को मिलती है। और शायद बाजार में स्पेकुलेशन भी चल रहा है कि ओरिएंट सीमेंट हो, इंडियन सीमेंट हो, आ, इन सब काउंटर्स you know को ध्यान रखा जाए, शायद ये टेक ओवर टारगेट्स हैं।
तो ओवरऑल स्ट्रैटेजी यही रहेगी कि एक सौ चालीस मिलियन टन का जो कैपेसिटी का टारगेट है वो ज़्यादा से ज़्यादा इनऑर्गेनिक रूट से मीट किया जाए।
शुक्रिया आप यतिन इस अपडेट के लिए। तो अब इस समय इस एक्विजिशन को जोड़कर एग्जिस्टिंग कैपेसिटी नवासी मिलियन टन की है, टारगेट एक सौ चालीस का, तो इक्यावन मिलियन टन अब कंपनी आगे और ऐड करेगी। और ज़्यादातर ब्रोकरेज रिपोर्ट्स, जैसे यतिन भी मेंशन कर रहे थे, उसमें इस बात का उल्लेख किया गया है कि खुद की कैपेसिटी सेटअप करने से बेहतर इस तरह के एक्विजिशंस के ज़रिए वो कैपेसिटी जोड़ी जाए तो वो ज़्यादा बेहतर रिटर्न ऑन कैपिटल देता है। इसीलिए वो stock और ये पूरी थीम आज रेडार पर है। चलिए एक काम करेंगे, लेंगे एक ब्रेक। ब्रेक के बाद बात होगी हमारे जानकारों ने अब तक के क्या रिटर्न्स बनाए हैं, कौन से स्टॉक्स इनकी तरफ से आए। आप बने रहिए cnbc awaaz पर। आप देख रहे हैं Khiladi No. One. हम कुछ देर पहले वो अंबुजा सीमेंट की बात कर रहे थे और कपिल ने मेंशन किया कि आप ओरिएंट सीमेंट जैसे काउंटर्स पर भी नज़र रखिएगा। अदानी ग्रुप कंपनियों पर एक बार नज़र डाल लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर इस पूरे स्पेस में आप गौर करें कि अच्छी खासी तेज़ी बन रही है। इस समय टॉप ट्रेडेड काउंटर्स में अदानी पोर्ट और एंटरप्राइजेस सबसे ऊपर है। आशीष, अदानी पोर्ट पर आपके क्या विचार हैं इस समय?
देखिए, अगर ओवरऑल अडानी ग्रुप की बात करें तो यहाँ पर जो फॉल आया था इलेक्शन वाले दिन पे, उसका अराउंड फिफ्टी परसेंट रिट्रेसमेंट ये स्टॉक्स ने की है। और अडानी पोर्ट में आज के दिन में एक अच्छा खासा मोमेंटम बनता हुआ नजर आ रहा है और गुंजाइश है कि ये stock करीबन पंद्रह सौ लेवल तक छू सकता है या उसके ऊपर भी जा सकता है करीबन पंद्रह सौ चालीस तक। तो ओवरऑल जो टोन है अडानी पोर्ट का वो पॉजिटिव है। आ, नीचे जो सपोर्ट लगा के रखना होगा यहाँ पर, आ, जो सपोर्ट है stock में वो है तेरह सौ नब्बे का। तो जब तक तेरह सौ नब्बे इंटैक्ट है यहाँ पर बाई की अपॉर्चुनिटी है पंद्रह सौ और पंद्रह सौ चालीस के टारगेट के लिए।
ओके, तो ये फिलहाल आपके लिए एक पर्सपेक्टिव आ रहा है। अदानी एंटर अदानी पोर्ट पर और एंटरप्राइजेस दोनों ही मोमेंटम में इस समय दिखाई दे रहे हैं। अच्छा मधु, आपसे संपर्क टूट गया था, इस समय कोई नया ट्रेड जोड़ना चाहती हैं क्या?
जी नहीं, मैं सेकेंड हाफ का वेट करना चाहूंगी।
ओके, तो सेकंड हाफ का इंतजार रहेगा। चलिए फिर एक रिकैप करते हैं। आज जो जो ट्रेड्स हमारे जानकारों ने ऑफ आउट यहाँ पर पॉइंट आउट किए हैं उसका कितना आउट परफॉर्मेंस देखने को मिला है। आ, पहले तो कपिल शाह, सेंचुरी प्लाई एक ट्रेड है, दूसरा ट्रेड दोपहर में आएगा। सेंचुरी प्लाई में सेवन फोर्टी टारगेट है और सिक्स नाइंटी फाइव का आपके लिए स्टॉप लॉस का काम करेगा। फिर बारी है रिटर्न्स की, तो सेंचुरी प्लाई ठंडा पड़ा है, ज़्यादा कुछ एक्शन इसमें बन नहीं रहा है। आ, लेकर आते हैं सफारी इंडस्ट्रीज, ये आशीष कयाल का ट्रेड, ट्वेंटी थ्री हंड्रेड का टारगेट, टू थाउजेंड ट्वेंटी का स्टॉप लॉस। stock जो है इस समय इनके लिए करीब पॉइंट थ्री वन परसेंट तक का कंट्रीब्यूशन दे रहा है। अब आइए आप मधु के Portfolio पर। आर ई सी कैरी किया, five sixty target, five hundred ten दरअसल इनका स्टॉप लॉस है। और अपोलो हॉस्पिटल तेजी का ट्रेड है, सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड के टारगेट के लिए तेजी कीजिए, छह हज़ार साठ आपके लिए स्टॉप लॉस का काम करेगा। आर ई सी में करीब एक परसेंट का इजाफा और अपोलो हॉस्पिटल हल्की बढ़त दिखा रहा है, माइल्ड पॉजिटिव ट्रेड इस समय आ, आपको स्क्रीन पर दिख रहा है।
रिटर्न्स की सिचुएशन आपके लिए हाजिर है। अब आशीष और कपिल के बीच कांटे की टक्कर है और मधु भी अच्छा कंपटीशन दे रही हैं। मधु के रिटर्न्स यहाँ पर अब आठ पॉइंट दो परसेंट के हो गए हैं। कपिल शाह करीब तेरह पॉइंट तीन परसेंट के रिटर्न्स पर हैं और इसे हल्के से आगे हैं आशीष चौदह पॉइंट सात परसेंट के रिटर्न्स एंजॉय करते हुए। तो ये आपके लिए ताज़ा तस्वीर आ, आ, Khiladi No. One की। हम लेंगे इसी मोड पर एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद आ, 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 यहाँ पर फोकस रहेगी एक बड़े इंटरव्यू पर। मनीष चोखानी से सीधे बातचीत अनुज करने वाले हैं, तो उसका एक बड़ा हिस्सा आपके सामने पेश होगा। और साथ ही साथ ब्रेक में जाते जाते मैं आपको याद दिला दूं कि कमोडिटीज में अगर आप माहिर होना चाहते हैं, क्या ट्रेड ले, कहाँ पर मौके हैं, किस तरह से ट्रेंड्स को समझे, टेक्निकल बेसिस पर, फंडामेंटल बेसिस पर, इस सब के लिए आपके लिए खास पेशकश हम लेकर आ रहे हैं कमोडिटी गुरुकुल। ये एक अनोखी पहल है। बाईस जून को ये वेबिनार होने वाला है लाइव, जहां पर देश ही नहीं दुनिया के भी कमोडिटी बाजार के लीडर्स आपको मार्केट की हर छोटी बड़ी बारीकी सिखाएंगे। बाजार के टेक्निकल्स के साथ सभी ट्रेंड्स कैसे पढ़ने हैं, कैसे वो आ, समझने हैं, इंटरप्रेट करने हैं और ट्रेड में बदलने हैं, ये सब भी आपको बताया जाएगा। तो आप रजिस्टर अगर नहीं कर पाए हैं अब तक, लास्ट डेज आप रजिस्टर कीजिए बाईस जून को, जल्दी अगले वीकेंड दरअसल ये कमोडिटीज़ पर खास वेबिनार आपके लिए हम पेश करेंगे, जो मनीषा गुप्ता हमारे कमोडिटीज़ एडिटर ने खास तौर से क्यूरेट किया है।